Hello friends, welcome to our channel Learning Notebook. आज इस वीडियो में हम Class1 Maths का चैप्टर Comparing Numbers पढ़ेंगे। हम सीखेंगे how to compare numbers. और फ्रेंड्स, अगर आपको Class1 Maths, Class1 EVS या Class1 English Grammar का कोई भी चैप्टर समझना हो तो हमने अपने चैनल LearningNotebook पर इन सभी सब्जेक्ट्स का पूरा सिलेबस कवर करा हुआ है। आप उन वीडियोस को भी देख सकते हैं। Let's first start with smaller numbers and bigger numbers. तो फ्रेंड्स, numbers को कंपेयर करने से पहले ये समझना जरूरी है कि कौन सा स्मॉलर नंबर है, यानी कौन सा नंबर छोटा है। तो इसे समझने के लिए हम एक एक्सरसाइज करेंगे। Tick the group which has less. तो देखिए यहाँ पर आपको दो ग्रुप्स दिख रहे हैं मैंगोज के। हमें बताना है कि कौन से ग्रुप में लेस मैंगोज हैं, यानी कम मैंगोज हैं। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, हम सबसे पहले दोनों ग्रुप्स के मैंगोज काउंट करेंगे। तो पहले हम इस ग्रुप के मैंगोज को काउंट करते हैं, 1 2 3 4 5। तो यहाँ पर 5 मैंगोज हैं। अब इधर देखिए, इधर काउंट करिए, 1 2 3 4 5 6 7। यहां पर 7 मैंगोज हैं। अब कौन से ग्रुप में कम मैंगोज हैं? यस, इस वाले ग्रुप में जिसमें 5 मैंगोज हैं, यानी 5 जो है वो स्मॉलर नंबर है as compare to 7, 5 smaller number है, तो इसलिए हमने इस ग्रुप पर टिक कर दिया। अब नेक्स्ट देखिए, अब नेक्स्ट पिक्चर में हमारे पास दो ग्रुप्स हैं पेंसिल्स के। हमें बताना है कि कौन से ग्रुप में कम पेंसिल्स हैं। तो फिर से हम इनको काउंट करते हैं। देखिए 1 2 3 4 5 6। So here we have 6 pencils. Now come here in this group we have how many pencils? 1 2 3, 3 pencils. ठीक है, अब हमें दिख रहा है फ्रेंड्स कि इस वाले ग्रुप में कम पेंसिल्स हैं as compare to the first group. तो इसका मतलब जो 3 है, 3 छोटा नंबर है 6 से। 3 is smaller than 6, so we will take the second group.
Now another question. Here also we have to tick the group which has less candles. तो फर्स्ट ग्रुप में देखिए कितनी कैंडल्स हैं, 1 2 3 4, 4 कैंडल्स। और सेकेंड ग्रुप में हमें दिख ही रहा है सिर्फ 1 ही कैंडल है, तो यानी सेकेंड ग्रुप में दिख रहा है हमें कि एक ही कैंडल है, तो ये छोटा है, one number 1 is smaller than 4, तो इसलिए हम ये वाले ग्रुप को टिक करेंगे। तो अब फ्रेंड्स हमने समझ लिया है कि स्मॉलर नंबर क्या होता है। अब हम बात करेंगे बिगर नंबर की, यानी बड़े नंबर की। Tick the group which has more. तो अब फिर से हमारे पास दो ग्रुप्स हैं जिसमें मैंगोज हैं, पर यहाँ पर हमें वो ग्रुप टिक करना है जिसमें ज्यादा मैंगोज हैं, यानी जिसमें बिगर नंबर है। ठीक है, तो आइए पहले इस ग्रुप के मैंगोज को काउंट करते हैं। 1 2 3 4 5। अब इस ग्रुप में देखते हैं कितने मैंगोज हैं, 1 2 3 4 5 6 7। तो यानी ये जो सेकेंड ग्रुप है इसमें ज्यादा मैंगोज हैं। So 7 is a bigger number, 7 is bigger than 5. So we will take this group. Now let's see the next group. तो यहाँ पर हमें डक्स गिवन है, हमें बताना है कि कौन से ग्रुप में ज्यादा डक्स हैं। ठीक है, so let's count number of ducks in this first group. 1 2 3 4 5 6। अब सेकेंड ग्रुप में 1 2 3। ठीक है, तो हमें यहाँ पर दिख रहा है कि पहले वाले ग्रुप में ज्यादा डक्स हैं। So 6 is a bigger number in comparison to 3। तो 6 3 से बड़ा नंबर है, तो इसलिए हम इस वाले ग्रुप को टिक करेंगे। अब यहाँ देखिए दो ग्रुप्स गिवन है, हमें कंपेयर करना है उनको, हमें बताना है कि किस ग्रुप में ज्यादा बैलून्स हैं। तो पहले ग्रुप में देखते हैं कितने बैलून्स हैं, 1 2 3 4। अब नेक्स्ट ग्रुप में 1 2 3 4 5 6 7 8 9, 9 है। तो यानी ये जो सेकेंड ग्रुप है इसमें ज्यादा बैलून्स हैं। So 9 is bigger number, 9 4 से बड़ा है, तो हम इस वाले ग्रुप को टिक करेंगे।
Comparing numbers. Comparing numbers means to find which of the two numbers is greater or smaller than the other. तो फ्रेंड्स, अभी जो हमने करा कि हमने फाइंड करा कि भाई कौन सा बिगर नंबर था या कौन सा स्मॉलर नंबर था, वही होता है Comparing Numbers. जब हम Numbers कंपेयर करते हैं तो यानी हम ये फाइंड करते हैं कि जो दो Numbers हमें गिवन है उसमें से बड़ा कौन सा है या छोटा कौन सा है। Let's see some example. अब जैसे कि हमें ये दो Numbers गिवन है, 9 और 2। अब मुझे पता है कि जो 9 है वो 2 से बड़ा है, तो हमें यहाँ पे कंपेयर करना है 9 और 2 को। तो मेरे को कहना है that 9 is greater than 2। तो इसे, अ, बताने के लिए, लिखने के लिए हम ये सिंबल यूज करते हैं। ये देखिए, ये सिंबल है ना, इसे यूज करते हैं जो बताता है कि ग्रेटर देन है। जो इसे नंबर पहले लिखा हुआ है वो ग्रेटर देन है इस नम-, इस साइन के बाद वाले नंबर से। तो इसको हम रीड करेंगे, 9 इज ग्रेटर देन 2। तो Numbers को कंपेयर करने के लिए तीन सिंबल्स यूज होते हैं। पहला सिंबल मैंने आपको अभी बताया कि ये जो सिंबल होता है this stands for greater than. Second symbol देखिए, ये, ये जो सिंबल होता है it stands for smaller than. जब हमें छोटा, छोटा बताना है कि जो पहले वाला नंबर है वो छोटा है दूसरे नंबर से। फिर तीसरा सिंबल है ये इक्वल टू का, यानी जब दोनों जो Numbers गिवन है वो दोनों सेम है, जब हम ये साइन यूज करते हैं। अब आइए इन सिंबल्स को समझने के लिए प्रैक्टिस एक्सरसाइज करते हैं। So here we are given with two numbers, 7 and 3. हमें अब ये बताना है कि जो 7 है क्या वो 3 से बड़ा है या छोटा है। तो फ्रेंड्स हमें पता है 7 इज ग्रेटर देन 3, बड़ा नंबर है वो, तो हम इस वाले सिंबल का यूज करेंगे। देखिए ये सिंबल का, और इसको हम रीड भी ऐसे करेंगे, 7 इज ग्रेटर देन 3। ठीक है, अब अगर मैं 3 को पहले लिख दूं और 7 को बाद में लिख दूं, तो अब मेरे को ये बताना है कि भाई 3 7 से बड़ा है या छोटा है। तो मुझे पता है कि 3 छोटा है 7 से, तो मैं कौन सा सिंबल यूज करूंगी, ये वाला सिंबल। और इसको कैसे रीड करूंगी, 3 is smaller than 7. Let's see few more examples. Now we have to compare 9 and 1. हमें पता है कि 9 1 से बड़ा है, तो हम ये सिंबल यूज करेंगे और इसको हम रीड करेंगे 9 is greater than 1.
अब अगर मैं वन को पहले लिख दूं और नाइन को बाद में लिख दूं तो कौन सा सिंबल यूज करेंगे हम? हमें पता है कि वन छोटा है नाइन से, तो ये वाला सिंबल यूज होगा, ठीक है। और इसको रीड करेंगे, one is smaller than nine. अब इधर देखिए, इधर दोनों ही तरफ एक ही नंबर गिवन है एट, ठीक है, इक्वल है दोनों, तो हम ये वाला सिंबल यूज करेंगे इक्वल टू वाला, और हम बोलेंगे eight is equal to eight. तो ठीक है फ्रेंड्स, अब आपको समझ में आया कि कैसे हमें इन तीनों सिंबल्स का यूज करना है। Now how to remember these symbols. अब फ्रेंड्स, कुछ बच्चे इन सिंबल्स में कंफ्यूज हो जाते हैं, उनको याद नहीं रहता कि कौन सा ग्रेटर देन वाला सिंबल है और कौन सा स्मॉलर देन वाला या लेस देन वाला सिंबल है। तो इसे याद रखने के लिए मैं बहुत ही इंटरेस्टिंग सी आपको एक चीज बता देती हूँ। देखिए, ये एक क्रोकोडाइल है। अब ये जो क्रोकोडाइल है, ये अपना माउथ, अपना मुंह हमेशा बड़े नंबर की तरफ खोलता है। ये कहता है remember I always eat a bigger number. ये बहुत हंग्री रहता है और ये हमेशा अपना मुंह बड़े नंबर को खाने के लिए खोलता है, ठीक है। इस बात को याद रखिए। अब इसको याद रख के आप आइए कुछ क्वेश्चंस करिए मेरे साथ। अब दो नंबर्स गिवन है, सेवन और वन। अब कौन सा बड़ा नंबर है इसमें से? बिगर नंबर इज सेवन। तो क्रोकोडाइल का जो मुंह होगा वो सेवन की तरफ खुलेगा। तो देखिए ये, ये वाला साइन लगेगा, इस साइन को हम कहते हैं greater than. So seven is greater than one. अब आपको ये नहीं याद रखने की जरूरत कि आपने क्या साइन, कौन सा साइन यूज करना है, बस आपने ऐसा साइन वो बनाना है जिसका मुंह बड़े नंबर की तरफ खुलेगा। अब इधर देखिए वन और फाइव को कंपेयर करना है, ठीक है। अब इसमें से बड़ा नंबर कौन सा है? फाइव, राइट, फाइव बड़ा है ना, तो क्रोकोडाइल का मुंह फाइव की तरफ खुलेगा, ठीक है। तो ऐसे आप याद रख सकते हैं इसको। अब हमने साइन तो लगा लिया फ्रेंड्स, पर इसको हम रीड साइन के अकॉर्डिंग ही करेंगे। हम बोलेंगे one is smaller than five. Now let's learn rules for comparing numbers. तो फ्रेंड्स, नंबर्स को कंपेयर करने के लिए दो तीन रूल्स होते हैं, आइए उनको समझ लेते हैं। Rule number one, two digit number is always greater than one digit number. यानी कि अगर हमें एक टू डिजिट नंबर गिवन है और एक single digit one digit number given है, तो टू डिजिट नंबर हमेशा बड़ा होगा वन डिजिट नंबर से। फॉर एग्जाम्पल 19 एंड 5। अब देखिए 19 टू डिजिट नंबर है, इसमें दो डिजिट्स है ना, तो ये बड़ा है 5 से, क्योंकि 5 सिंगल डिजिट, एक ही डिजिट है 5 में।
Another example 49 and 7. अब 49 जो है वो टू डिजिट नंबर है, इसमें दो डिजिट्स हैं, पर 7 वन डिजिट नंबर है, तो 49 बड़ा है 7 से। तो ये रूल है कि भाई जो दो डिजिट वाला नंबर होगा वो हमेशा बड़ा होगा एक डिजिट वाले नंबर से। अब देखिए 58 और 8, 58 टू डिजिट नंबर है तो ये बड़ा है 8 से। अब रूल नंबर टू पढ़ते हैं, comparison of two digit numbers. अब अगर फ्रेंड्स हमें दोनों ही नंबर्स टू डिजिट वाले गिवन हैं तो हम उनको कैसे कंपेयर करेंगे, तो उसके लिए ये रूल नंबर टू है। देखिए जैसे कि हमें ये दो नंबर्स गिवन हैं थर्टी और टेन, इन्हें कंपेयर करना है। तो जब ऐसे दो डिजिट वाले नंबर्स हमें गिवन हैं तो उनको कंपेयर करने के लिए हम उनके लेफ्ट मोस्ट डिजिट को कंपेयर करेंगे। जैसे कि यहाँ पर हम क्या कंपेयर करेंगे, यहाँ पर हम कंपेयर करेंगे थ्री को वन से, यानी दोनों नंबर्स के लेफ्ट मोस्ट डिजिट को हम कंपेयर करेंगे। आइए इसको मैं बताती हूँ आपको कैसे करना है। तो देखिए लेफ्ट मोस्ट डिजिट हम ले लेंगे दोनों के, जो है इसका थ्री और इसका वन। अब हमें सिर्फ थ्री और वन को कंपेयर करना है, तो हमें पता है कि थ्री बड़ा है वन से, तो यानी जो ये पूरा नंबर है थर्टी, ये भी बड़ा होगा इस पूरे नंबर टेन से, तो इसलिए हम ये ग्रेटर देन का साइन इधर लगा देंगे। Thirty is greater than ten. Let's see one more example. Now we have to compare 28 and 56. तो ये दोनों ही टू डिजिट नंबर्स हैं, है ना? तो इनको कंपेयर करने के लिए हम इनके लेफ्ट मोस्ट डिजिट्स को कंपेयर करेंगे। तो लेफ्ट मोस्ट डिजिट है टू और ये फाइव। अब मुझे पता है कि टू छोटा है फाइव से, तो यानी 28 भी छोटा होगा 56 से, तो मैं ये स्मॉलर देन वाला सिंबल यूज करूंगी। 28 is smaller than 56। अब फ्रेंड्स अगर आपको नहीं समझ में आता, नहीं याद रहता कि भाई कौन सा स्मॉलर देन वाला सिंबल है, तो फिर आप वही अपना क्रोकोडाइल वाला मेथड यूज करिए कि क्रोकोडाइल बड़े नंबर की तरफ अपना मुंह खोलेगा, वो हमेशा बड़ा नंबर खाना चाहता है, ठीक है, तो इसलिए हम इस तरफ मुंह खोलेंगे सिंबल का। अनदर एग्जाम्पल 40 एंड 20। अब इन दो नंबर्स को कंपेयर करना है, तो जल्दी से हम इनके लेफ्ट मोस्ट डिजिट्स को कंपेयर करेंगे। यहाँ पर है 4 और इधर है 2।
We know 4 is greater than 2. 4 बड़ा नंबर है 2 से, तो यानी 40 is greater than 20. तो मैं ये ग्रेटर देन वाला सिंबल लगाऊंगी, यानी क्रोकोडाइल का मुंह कहाँ खुलेगा? बड़े नंबर की तरफ, तो 40 की तरफ, 4 की तरफ खुलेगा उसका मुंह। We have to compare 61 and 92. अब लेफ्ट मोस्ट डिजिट्स कौन से हैं? 6 और 9. So we have to compare 6 and 9. We know 6 is smaller than 9. 6 छोटा है ना 9 से. So 61 smaller है 92 से, तो हम ये वाला सिंबल यूज करेंगे. 61 is smaller than 92. Now let's come back to our rule number 2. If the left digit is also same, then we compare the next digit. अब फ्रेंड्स, अभी तक जो हम कर रहे थे, हम कर रहे थे कि भाई अगर दो डिजिट वाले Numbers हैं तो उनके हम लेफ्ट मोस्ट डिजिट को कंपेयर कर रहे थे। पर अगर लेफ्ट मोस्ट डिजिट दोनों Numbers के इक्वल हैं, सेम है, तो फिर कैसे वो Numbers कंपेयर होंगे? अब जैसे कि इधर देखिए 39 को कंपेयर करना है 31 से, तो अब दोनों के जो लेफ्ट मोस्ट डिजिट हैं वो सेम है, दोनों में ही 3 है, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे ऐसी सिचुएशन में, हम जो नेक्स्ट डिजिट है उनको कंपेयर करेंगे, यानी हम इसके 9 को इसके 1 से कंपेयर करेंगे। And we know 9 is greater than 1, तो यानी 39 is greater than 31, तो हम ये ग्रेटर देन वाला सिंबल यूज करेंगे। Another example, we have to compare 51 and 58. अब देखिए दोनों ही Numbers में जो लेफ्ट मोस्ट डिजिट है वो सेम है, दोनों में ही 5 गिवन है, तो हम क्या करेंगे, हम उनके नेक्स्ट डिजिट्स को कंपेयर करेंगे। यहाँ पे है 1 और यहाँ है 8, तो हम 1 और 8 को कंपेयर करेंगे। हमें पता है कि 1 छोटा है 8 से, सो 51 is smaller than 58, तो हम ये स्मॉलर देन वाला सिंबल यूज करेंगे। Now let's compare 49 and 42. तो दोनों 2 डिजिट नंबर हैं, तो सबसे पहले तो हम अपना लेफ्ट मोस्ट डिजिट ही भी देखेंगे उनको कंपेयर करने के लिए। पर ये क्या, ये तो लेफ्ट मोस्ट डिजिट दोनों में सेम है, तो इसलिए हम नेक्स्ट डिजिट्स को कंपेयर करेंगे जो है 9 और इसमें है 2, तो हम 9 और 2 को कंपेयर करेंगे। We know 9 is greater than 2, so it means 49 is greater than 42. तो क्रोकोडाइल किस तरफ मुंह खोलेगा अपना? यस, बिगर नंबर की तरफ, 49 की तरफ, तो हम ये वाला सिंबल यूज करेंगे।
Let's do one more question. We have to compare these two numbers 90 and 99. तो सबसे पहले हम इनके लेफ्ट मोस्ट डिजिट को देख लेते हैं। अरे इसमें भी 9 है और इसमें भी 9 है, तो हम तो नहीं कंपेयर कर सकते। तो हम क्या करेंगे, हम नेक्स्ट डिजिट्स को कंपेयर करेंगे। इसमें 0 है नेक्स्ट डिजिट और इसमें 9 है, और हमें पता है that 0 is smaller than 9, 0 छोटा होता है 9 से, तो इसका मतलब 90 is smaller than 99। तो हम ये स्मॉलर देन का सिंबल यूज करेंगे। तो ठीक है friends, now I am sure you have understood how to compare numbers. तो अब मैं आपको दे रही हूं एक प्रैक्टिस वर्कशीट। तो फ्रेंड्स, जो अभी मैंने आपको समझाया है ये ग्रेटर देन, स्मॉलर देन और इक्वल टू, उसी को यूज करते हुए आपने ये प्रैक्टिस वर्कशीट सॉल्व करनी है। ठीक है, thanks for watching, see in the next video, bye bye.